सामने की तरफ गेहूं की कटाई हो चुकी है। खेतों में अंगार लगाकर गेहूं का जो बचा वाला हिस्सा रहता है उसको जला रहे ताकि जो गेहूं गिर जाता है उसको उठाने में आसानी हो, पैरों में नहीं गड़े और इसलिए वहाँ धुआं दिखाई दे रहा है।
तो भाई लोग आज के गाँव पर आप
व्लॉग में हम आए हमारे थोड़ी सी टिप एंड
देना था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं एक व्लॉग ही शूट कर लेता, आपको हमारे गांव का घर भी दिखा देंगे।
घर देखने से पहले आप लोग इधर देख लो, गेहूं को काट कर पीछे ठेमे बांध कर रख दिए। फिर इनको मशीन में ले जाएंगे और साफ करके फिर घरों तक पहुंचेंगे। कहीं आप लोग को ऐसा तो नहीं लगता था कि गेहूं फैक्ट्रियों में बनता है, ठीक हमारे राहुल भाई साहब की तरह, जैसे वो आलू को फैक्ट्री में बनाने वाले थे।
मैं किसान के लिए आलू की फैक्ट्री तो नहीं खोल सकता।
आप लोग में से कौन-कौन ये आलू वाला किस्सा जानता था, कमेंट में ज़रूर लिखना। तो मैं अपनी बकवास बंद करता हूँ और आप लोग को ले चलता हूँ तारों के शहर में, मतलब मेरे गांव में, जहाँ एक सुंदर सा घर है जो हमारे दादाजी ने बनाया था। सामने की तरफ गेहूं की कटाई हो चुकी है। खेतों में अंगार लगाकर गेहूं का जो बचा वाला हिस्सा रहता है उसको जला रहे ताकि जो गेहूं गिर जाता है उसको उठाने में आसानी हो, पैरों में नहीं गड़े। तो इस व्लॉग का एंड यहीं करते हैं, क्योंकि आज काम बहुत था तो मैं इतना ही बना पाया। तो आप लोग को अगर व्लॉग पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।